नमस्कार दोस्तों, Lead India Law एसोसिएट्स यानी लीला के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपको कन्वर्जन मैरिज करना है, सबसे पहली बात है कन्वर्जन मैरिज होता क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसकी पृष्ठभूमि क्या है। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं अभी जो चाहते हैं कि शादी हो और शादी के लिए जो प्यार करते हैं पहले, और प्यार करने के लिए तो ना तो जो दो लोग होते हैं वो जाति देखते हैं ना धर्म देखते हैं, पहले प्यार हो जाता है उसके बाद से शादी के बारे में विचार करते हैं। तो आपको मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ वो कन्वर्जन मैरिज के ऊपर, यानी कि यदि कोई भी लड़का या लड़की अपना धर्म परिवर्तन करके शादी करते हैं तो उसका क्या कंसिक्वेंस होता है, उस शादी को करना चाहिए नहीं करना चाहिए, आप कैसे कर सकते हैं कैसे नहीं कर सकते, सब कुछ मैं बताऊंगा। धर्म परिवर्तन क्या है ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह है कि आपको मैं बात करूंगा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में यह लिखा गया है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमारा फंडामेंटल राइट है कि स्टेट का कोई भी अपना धर्म नहीं होगा, यानी हिंदुस्तान का, इंडिया का अपना कोई भी धर्म नहीं है। जैसे कई लोग, कई कंट्रीज इस्लामिक है तो कुछ हिंदू कंट्री है, लेकिन कुछ कंट्रीज ऐसी है जिसमें इंडिया है वो सेकुलर कंट्री है। सेकुलर का मतलब होता है कि यहाँ पे कोई भी व्यक्ति कौन से धर्म का पालन करे उस पर किसी भी प्रकार की पाबंदी नहीं है। कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म का पालन कर सकता है, किसी भी धर्म का निर्वहन कर सकता है। यह पर्सनल मामला है, ये सोशल या ये स्टेट का मामला नहीं है। तो यदि आपको, अगर मान लीजिए कि आप किसी और धर्म से हैं और आपको विवाह किसी और धर्म के व्यक्ति से करना हो, तो इसके लिए हमारे देश में कानून बना है, उसको कहते हैं स्पेशल मैरिज एक्ट। स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत यह होता है कि दो धर्मों के लोग पहले कोर्ट में जाएंगे और कोर्ट में जाकर के आवेदन करेंगे कि उन्हें शादी करनी है। जब वो आवेदन करेंगे तो उसके बाद से उनके घर पर नोटिस भेजा जाएगा। कोर्ट के अंदर भी जो नोटिस बोर्ड होता है वहाँ पे उनके फ़ोटो को डिस्प्ले किया जाएगा, और ये इसलिए किया जाता है ताकि किसी को भी इस विवाह से ऑब्जेक्शन हो तो वो इस पर अपना ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। अब सवाल है कि दो धर्मों में शादी करने वाले कपल का के बारे में अगर उनके पेरेंट्स को बताया जाएगा या नोटिस बोर्ड पे उनका फोटो लगाया जाएगा तो आज के माहौल में दो चीज़ें हो सकती है। एक चीज़ है कि हो सकता है कि पेरेंट्स विरोध कर दें, या सोसाइटी, समाज के लोग इस शादी का विरोध करें, या कई लोग इसको लव जिहाद इत्यादि का नाम दे दें और ये बहुत ही प्रॉब्लमेटिक, बहुत ही समस्या वाली बात हो जाए। कई बार तो हमने ऐसे भी देखा है कि कपल के साथ मार पिटाई करके लोग जुलूस तक निकालते हैं और उसमें आप अपनी वाहवाही समझते हैं।
मैं दोस्तों ये बताऊं कि ये एक ड्रॉबैक है स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत, क्योंकि जो कपल खुद से शादी करना चाहते हैं वो नहीं कर सकते स्पेशल मैरिज एक्ट में तब तक जब तक कि उनके पेरेंट्स पूरी तरह से, यानी दोनों के पेरेंट्स पूरी तरह से एग्री ना हो। तो कई सारे कपल इस रास्ते को अपनाते हैं, वो ये करते हैं कि वो धर्म का परिवर्तन करते हैं। लेकिन आपको मैं बता दूं, शादी के लिए यदि आप धर्म का परिवर्तन करते हैं तो इसको ना कानूनी माना गया ना गैर कानूनी माना गया है। धर्म का परिवर्तन करना, किस धर्म में आपका जन्म हुआ और किस धर्म में आप रहेंगे, ये पूरी तरह से आपका विचार है। लेकिन धर्म का इस्तेमाल आप अपने फायदे के लिए नहीं करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि यदि मान लीजिए कि आप किसी भी धर्म में हैं, आपने अपने धर्म का परिवर्तन इसलिए किया क्योंकि आपका उस धर्म में आस्था है और फिर आपने शादी की, तो ये बिल्कुल भी गैर कानूनी नहीं है। आप किसी भी धर्म में हो, लेकिन अगर आपकी उस धर्म में जिसमें आप परिवर्तन कर होने जा रहे हैं उसमें आप शादी कर लेते हैं, ये इसमें कुछ भी गैर कानूनी नहीं है। दूसरी बात कि धर्म परिवर्तन के लिए हमारे देश में कोई कानून नहीं है। कुछ कुछ राज्यों में राज्य सरकारों ने अपना नोटिफिकेशन जारी किया है, कुछ नियम बनाए हैं धर्म परिवर्तन के लिए, लेकिन बहुत सारे राज्यों ने इसके लिए कोई नियम नहीं बनाए हैं। जो पूरी तरह से धर्म परिवर्तन का जो अधिकार है वो उस व्यक्ति के पास है जो उस धर्म का निर्वहन करता है। जैसे मान लीजिए कोई पुरोहित या कोई हिंदू धर्म को मानने वाला, जिसको धर्म का ज्ञान हो, जिसके पास धर्म का सर्टिफिकेट हो, वो व्यक्ति किसी अन्य धर्म के व्यक्ति को अपने विधि विधान से कन्वर्ट करा सकता है। आप जिस धर्म में जाएंगे उस धर्म का व्यक्ति कन्वर्ट करा सकता है। प्रायः ऐसा होता है कि जब कोई शादी के वक्त आता है तो कोई भी रिचुअल्स या कुछ इस तरीके से बहुत विशेष फॉलो नहीं किए जाते हैं, कागजी कार्रवाई की जाती है और यह माना जाता है कि आपने धर्म परिवर्तन कर लिया और धर्म परिवर्तन करके आप एक धर्म में आ जाते हैं। जैसे कि अगर आप मुस्लिम हैं तो आपने हिंदू धर्म में कन्वर्ट किया और आर्य समाज में आपकी शादी हो गई, ऐसे करके शादियां हो जाती हैं, जिसको पूरी तरह से कानूनी मान्यता तब मिल जाता है जब वह कोर्ट में रजिस्टर्ड हो जाता है। लेकिन कोर्ट में रजिस्टर्ड हो जाने के बावजूद भी कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको इतने इतना ज्ञान नहीं है। आप समझिए कि अगर धर्म परिवर्तन होता है तो नाम का परिवर्तन हो यह आवश्यक नहीं है। कोई व्यक्ति अपना कुछ भी नाम रख सकता है, वो अपना नाम कुछ भी रख ले, इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है कि आप अपना नाम इंग्लिश नाम नहीं रख सकते, आप अपना नाम मुस्लिम नेम नहीं रख सकते, आप अपना हिंदू वाला नाम नहीं रख सकते। कोई व्यक्ति कोई भी नाम रख सकता है। जैसे आप देखते होंगे कि मुस्लिम लड़के लड़कियों में कई लोग हिंदू नाम रख लेते हैं। तो ऐसी कोई पाबंदी नहीं है कि जब आप धर्म परिवर्तन कर रहे हो उस समय आपका नाम चेंज किया जा रहा हो। इस वीडियो को बनाने का जो मकसद है वो बिल्कुल आपको यह समझाना है कि जब कभी भी आप ऐसे विवाह के बारे में विचार करें तो उसमें आपकी धार्मिक आस्था होनी चाहिए। केवल आप धर्म का इस्तेमाल अपनी शादी के लिए मत कीजिए। और दूसरी बात, शादी करने के बाद से यदि सोसाइटी के द्वारा और समाज के द्वारा या कानून के द्वारा आपको प्रताड़ित किया जा रहा हो तो आप ऊपर, जितना ऊपर पुलिस ऑफिसर्स हो सकते हैं, पुलिस डिपार्टमेंट हो सकता है, चीफ मिनिस्टर्स हो सकते हैं, जितने लोग विमेन सेल हो सकता है, उन सभी जगहों पर उन लोगों की शिकायत जरूर कीजिए जो आपको धर्म के नाम पर बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, जो आपको धर्म के नाम पे जहर घोलने की कोशिश कर रहे हैं। साथियों, आपको यह भी जरूरी है कि कभी ऐसे हालात आ जाएं कि आपने कोई आ, अलग धर्म में शादी की हुई है और आपके साथ बहुत प्रताड़ना हो रही हो, तो आप निश्चित रूप से रुख कोर्ट का करें। आप हाई कोर्ट में जाएं, सुप्रीम कोर्ट में जाएं, आपको निश्चित रूप से आपको मदद मिलेगी। आपको मैं याद दिलाऊं, हादिया केस है या इब्राहिम केस है जो सुप्रीम कोर्ट तक गया था और उसमें उन लोगों को इंसाफ मिला था। तो इसलिए आप जब कभी भी आप धर्म चेंज करके शादी करें तो आप अपनी धार्मिक भावनाओं को, दोनों ही लोग धार्मिक भावनाओं को बिल्कुल न्यूट्रल कर लें और यह फोकस करें कि आपको विवाह करना है। यदि आप दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं तो विवाह करना ही प्रायोरिटी है, ना कि धर्म परिवर्तन। बहुत बहुत धन्यवाद।